मुझे लगता है कि और कंपनियों को यहाँ पर काम करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि टाटा ही सब कुछ ऑफर कर देगी। तो जैसे छुपा रहता है ना, दिखाया था आपको तो। और इस बूट को एक्सेस करने के लिए यहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं मिलती, मुझे बहुत बुरा लगा। नमस्कार, मैं अमित द्विवेदी आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने चैनल power on wheel पर। और मेरे साथ आज Tata Nexon का एक वेरिएंट है जिसे मैं मोस्ट वैल्यू फॉर मनी इसलिए बोलूँगा क्योंकि यहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाता है और ये है Pure. तो Pure में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं जब आप लगभग साढ़े नौ लाख रुपए के आसपास खर्च करते हैं, क्योंकि Tata Nexon, नई Tata Nexon की जो कीमत शुरू होती है आठ लाख दस हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह लाख पचास हज़ार रुपये के बीच में रहती है। और आपको बता दूं यहाँ पर इतने वेरिएंट मिल जाते हैं कि आपका सर दर्द हो जाएगा। और मैं दिखाने वाला हूँ कि अगर आपका बजट 10 लाख के ऊपर जाने का नहीं है तो ये Pure क्या कुछ आपको ऑफर करती है और कितनी प्रैक्टिकल साबित होती है। तो ये वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखिएगा अगर आप प्लान कर रहे हैं इस गाड़ी को खरीदने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं फ्रंट लुक की, यहाँ पर क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। तो देखिए ये बहुत प्यारी लाइट आपको यहाँ पर इस तरीके से मिलती है, खूबसूरत लगती है और पूरा का पूरा जो सेटअप मिलता है आपको वही मिलने वाला है। बस एक चीज़ यहाँ पर आपको मिसिंग मिलेगी जिसे आप फॉग लैम्प बोलते हैं, तो यहाँ पर वो नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश टाइप का कुछ चीज़ नहीं मिलेगा, ये आपको ब्लैक ग्रिल मिलेगा इस तरीके का, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। पियानो ब्लैक फिनिश आप यहाँ पर आपको मिल जाता है, टाटा का लोगो ऐसे मिल जाएगा। तो अगर थोड़ी बहुत चीज़ें अगर कंप्रोमाइज़ आप करेंगे तो ये बता देती है कि ये अलग दुनिया आपको दे रही है। और अपने इस वेरिएंट, मतलब Pure नाम है इसका, तो ये खरा सौदा साबित होती है। अगर फ्रंट लुक की बात करेंगे तो बहुत कुछ मिसिंग नहीं है, इतनी बड़ी चीज़ मिसिंग नहीं है जिसके लिए आपको परेशान होना पड़े। तो यहाँ पर फ्रंट पार्किंग सेंसर वगैरह तो आपको नहीं मिलेंगे, लेकिन जो चीज़ें मिलती हैं काफ़ी प्रैक्टिकल है। और ये बोनेट आप देख सकते हैं जिस तरीके से इसका अंदाज़, क्योंकि शुरू से बताया हुआ है कि मैंने ये काफ़ी एरोडायनेमिक है, इनको एक अच्छे इंजन की ज़रूरत है। इसके अलावा इस गाड़ी में आपको संपूर्ण वो चीज़ें मिलती हैं जो आपके काम की है। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं इस Pure का साइड प्रोफाइल। तो बात करते हैं साइड की, तो इस नेक्सॉन के Pure में आपको जो साइड प्रोफाइल में मिलता है तो ये ब्लैक कलर का थोड़ा सा अजीब लग सकता है क्योंकि बॉडी कलर नहीं है, लेकिन इसका कॉम्बिनेशन अगर इससे जमाएंगे तो काफ़ी अच्छा लगने वाला है। बढ़िया विंडो एरिया मिल जाता है और एक टोन इसमें आपको अलग से ये ऑफर करती है, मतलब लगता है कि चलो हाँ एक अलग दुनिया दे रहा है, जो कि ब्लैक और व्हाइट के कॉम्बिनेशन के साथ अच्छा बन पड़ा है। हालांकि बहुत सारे रंगों के विकल्प मिलते हैं। यहाँ पर आपको रूफ रेल भी मिल जाता है जो इसकी खूबसूरती यानी कि एसयूवी कैरेक्टर को कहीं जाने नहीं देता है। और इसके ओ आर बी एम पर आपको टर्न इंडिकेटर मिलते हैं यहीं पर, तो ये भी अच्छी चीज़ है, ऐसा नहीं है कि आपको मिल नहीं रहे हैं। तो ये काफ़ी खूबसूरत यहाँ पर दिया गया है जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर नीचे देखेंगे अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, क्लैडिंग भी आपको इस गाड़ी के चारों तरफ मिल जाएगी, ये भी अच्छा है। और यहाँ पर अगर देखेंगे इस जगह पे तो जो व्हील दिया गया है तो स्टील व्हील मिल रहा है, इस पर आपको कैप मिल जाता है। और जो इसका साइज इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है वो भी आपको बता देता हूँ। तो इसका साइज एक सौ पंचानबे अस्सी आर सोलह का यहाँ पर इन्होंने ऑफर किया हुआ है। और ये देखेंगे गैप काफ़ी अच्छा है, मतलब मुझे लग नहीं ख़राब नहीं लग रहा है यहाँ पर देखने में। आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो साइड से ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं। और ग्राउंड क्लियरेंस भी यहाँ पर अच्छा इन्होंने रखा हुआ है और यहीं पर आपको मिल जाता है फ्यूल टैंक। तो मुझे लगता है कि अगर बहुत कुछ आपको फैंसी चीज़ें नहीं चाहिए तो ये एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट के तौर पर आपका स्वागत कर लेगी। तो आइए अब आपको दिखाते हैं इसका रियर। तो अगर मैं पूछूं रियर दिखाते हुए कि भैया कहाँ से लग रही है कि नेक्सॉन का टॉप वेरिएंट नहीं है, छोटी मोटी चीज़ें अगर इस क्वालिटी को आप छोड़ देंगे तो ये दिखाती है कि हाँ ये भी टॉप वेरिएंट जैसा ही है। बढ़िया स्पॉइलर मिल जाता है, ये प्लास्टिक क्वालिटी बताती है कि हाँ थोड़ा सा लोअर वेरिएंट है। शार्क फिन एंटीना मिल जाता है और यहाँ पर देखेंगे तो इस जगह पे डिफॉगर आपको नहीं मिलेंगे इस वाले वेरिएंट में। तो ये एक कॉस्ट कटिंग के तौर पर आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर डिफॉगर दिया होता अच्छा रहता। और वाइपर यहाँ पर रियर वाइपर भी आपको नहीं मिलता है, तो जैसे छुपा रहता ना दिखाया था आपको, तो यहाँ पर आपको रियर वाइपर भी नहीं मिलता है। और साथ में मैं चश्मा लगा हटा के देखने की कोशिश कर रहा था, दिखा नहीं, यहाँ पर आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा भी नहीं मिलता है, ये लोगो मिल जाता है इस तरीके से। टेल लैम्प का सेटअप वैसे दिखेगा, हालांकि जो फंक्शनल है वो यहाँ पर आपको ऑलरेडी दिख जाता है इस तरीके से, तो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। रिफ्लेक्टर यहाँ पर मिल जाता है और ये डिपार्चर एंगल भी काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। यहाँ पर आपको दो पार्किंग सेंसर ही मिलते हैं, तो ये रियर बम्पर के साथ में अपनी पूरी कहानी कह देता है। नेक्सॉन की बैजिंग मिल जाती है, बताती है कि भैया ये नई है और ये नयापन आपको यहाँ पर दिखने वाला है। और इस बूट को एक्सेस करने के लिए यहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं मिलती, मुझे बहुत बुरा लगा क्योंकि मैं पूरा ढूंढ के थक गया कि भैया कैसे खोलेंगे। तो आपको गाड़ी ऑन करना है और उसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर बटन दबाना है, तब ये खुलेगा। मैंने पहले खोल के रखा हुआ था जिसे आपको दिखा सकूँ। बूट में अच्छी जगह मिल जाती है और यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील भी मिल जाता है, ये भी 16 इंच का ही है और इसको आप आराम से लगा के अपनी गाड़ी को ज़रूरत पड़ जाए तो यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें आपको कोई चेंज नहीं मिलने वाला है। मैंने अपना बैग इस तरीके से डाल रखा है। इस सीट को आप फोल्ड करेंगे तो आपको बढ़िया जगह मिल जाएगी सामान वगैरह रखने की और काफ़ी कुछ ये ऑफर कर देता है अगर गाड़ी में बैठने वाले सिर्फ दो लोग हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर एक प्रैक्टिकल गाड़ी बनाता है और बहुत लंबे टाइम से मैं नेक्सॉन को फॉलो कर रहा हूँ, अपनी प्रैक्टिकलिटी से इसने मेरा दिल जीता है। बस एक जगह अगर इसके दिल में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हो जाए तो मुझे लगता है ये बहुत सारे लोगों का और दिल जीत सकती है। तो अब लेकर चलते हैं आपको इसके रियर सीट पर दिखाते हैं अमित द्विवेदी को क्या कुछ वहाँ यहाँ पर मिलता है। अगर बात करते हैं रियर सीट की और वहाँ पर क्या क्या फीचर आपको मिसिंग मिलने वाले हैं इस Pure Variant में। तो भैया इस नेक्सॉन के रियर सीट पर बैठ गया हूँ। सेफ्टी की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको छः एयरबैग मिलते हैं और ये बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि आजकल सारी कंपनियों ने सेफ्टी पर ज़्यादा फोकस करना शुरू किया, चाहे हुंडई की बात करें, टाटा की बात करें, महिंद्रा की बात करें। और यहाँ पर जो मिलने वाली चीज़ें तो यहाँ पर एसी वेंट मिल जाता है प्योर में, जो मोस्ट प्रैक्टिकल और वैल्यू फॉर मनी बता रहा हूँ, आप समझ सकते हैं। यहाँ पर मिसिंग क्या है, यहाँ पर आपको चार्जिंग पोर्ट वगैरह नहीं मिलते हैं, लेकिन एसी वेंट दे दिया है, ये अच्छी चीज़ है। यहाँ पर आपको नॉर्मल फैब्रिक इस तरीके से इन्होंने ऑफर किया हुआ है और 3 पॉइंट आपको सीट बेल्ट भी यहाँ पर मिल जाती है। साथ में बोतल वगैरह लगा सकते हैं, हालांकि बहुत बड़ी बोतल नहीं लगा पाएंगे बट फिर भी यहाँ पर जगह दे दी है दरवाजे पर और अच्छे से आप बैठ सकते हैं। पियानो ब्लैक फिनिश आपको यहाँ पर एक फिनिशिंग के अंदाज में मिलने वाला है, कोई सॉफ्ट टच नहीं मिलता है, ये भी हार्ड टच ही है, बट यहाँ पर बैठकर आप आराम से, मतलब एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं तो बैठ सकते हैं। और यहाँ पर आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता है। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर मुझे ही लग रहा है कि इसको ख़रीदने में कोई बुराई होगी, क्योंकि ये मोस्ट वैल्यू फॉर मनी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर काम के फीचर आपको मिलते हैं, मतलब दिखावे के फीचर कुछ नहीं मिलते हैं। क्यों बोल रहा हूँ, चलिए आगे आपको बैठ कर दिखाते हैं। चलते चलते बता दूँ, यहाँ पर दो लोग बहुत कंफर्टेबल बैठेंगे, तीसरा बंदा बैठेगा तो यहाँ पर जो ये टनल दिया गया है ना, ये थोड़ा सा उसके लिए बाधा उत्पन्न करेगा। तो चलिए सीधे लेके चलते हैं आपको फ्रंट सीट पर दिखाते हैं और क्या कुछ मिलता है इस गाड़ी में। तो जब चाबी घुमाओगे फ्रंट सीट पर तो टाटा स्वागत करने आ जाएगा, इसे सलाम कर लीजिए क्योंकि ये बहुत बड़ा काम कर रहा है। और इसे आप एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे, टेलीस्कोपिक की सुविधा नहीं है, टिल्ट की सुविधा यहाँ पर दी गई है। बढ़िया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपका स्वागत कर रहा है। तो अगर जब आप सामने देखेंगे तो बहुत सारी जानकारी यहाँ पर एमआईडी पर आपको मिल जाती है। और ये एक चीज़ अच्छी लगी, ये पहले सेट कर दूँ, हाँ सेट हो गया। ये एक चीज़ अच्छी लगी कि यहाँ पर आपको बहुत अच्छे, मतलब जो रंग बिरंगे कलर इन्होंने चूज़ किए हैं वो काफ़ी अच्छे बन पड़े हैं और मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं देखने में। तो यहाँ से कुछ सेट नहीं करना है, सेट करने के लिए सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलने वाली है। तो odometer, trip A, trip B आप यहीं से देख सकते हैं। इस जगह पे ऑडियो माउंटेड कंट्रोल मिल जाता है, इसमें और चीज़ें नहीं मिलती है। तो स्टीयरिंग आपको बेसिक मिलता है, देखेंगे फ्लैट बॉटम है, टू स्पोक है, लेकिन यहाँ पर आपको बेसिक स्टीयरिंग मिलती है। यहाँ पर भी आपको एक एयरबैग मिलता है। तो सेफ्टी के लिहाज से इन्होंने काफ़ी कुछ अलग चीज़ें की हुई हैं जो कि लोगों के काम आने वाली है। एक बढ़िया डैशबोर्ड मिल जाता है और यहाँ पर आपको पुराना जो देखा होगा नया हरमन कार्डन का म्यूजिक सिस्टम, इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पर आपको मिल जाता है। और इस पर बहुत सारी information, Apple CarPlay, Android Auto, ये सब आप यूज़ कर सकते हैं केबल के सहारे। ये चीज़ देखिए, ये अब स्टैंडर्ड लगता है कर दिया सब में। तो जब इसे ऑन करेंगे तो इस तरीके से आता है और यहीं से आपको बूट खोलना है। बूट दिखाया था ना कि वहाँ से नहीं खोल सकते थे, यहाँ दबाएंगे तो बूट खुल जाएगा। गाड़ी लॉक अनलॉक यहीं से हो जाएगी, पूरा एसी वगैरह आप यहीं से सेट कर सकते हैं। तो दो बटन फिजिकल भी मिलेंगे, यहाँ से ब्लोअर बढ़ा सकते हैं, यहाँ से टेम्परेचर डाउन कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलने वाली है और ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पर दिया गया है। यूएसबी टाइप चार्जिंग पोर्ट मिलता है, यहाँ पर एक ही चार्जिंग पोर्ट मिलता है, तो ये आपको थोड़ा खल सकता है। और यहाँ पर 12 वोल्ट का एक सॉकेट मिलता है। इस जगह पे ड्राइविंग मोड सारे मिल जाते हैं, सिटी, इको, स्पोर्ट चूज कर लीजिएगा जो भी आपको चाहिए। और 6 स्पीड का आपको ये ट्रांसमिशन मिलता है, मैनुअल ट्रांसमिशन वाली गाड़ी है। और यहाँ पर कप होल्डर दिए गए हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप सामान रख सकते हैं। और सामान अगर यहाँ ना जमे, दरवाजे पर पानी की बोतल लगा सकते हैं, काफ़ी कुछ जगह मिल जाती है, छाता भी रख सकते हैं। यहाँ पर आपको यूटिलिटी के नाम पर बड़ी जगह मिल जाती है। अगर आप खाना वाना खा रहे हैं तो 2 कप यहाँ पर रख लीजिएगा, कुछ और रख लीजिएगा, आराम से बैठकर अपने दोस्त के साथ में जो ड्राइव कर रहा होगा इंजॉय कर सकते हैं, चल सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। एसी वेंट का अंदाज काफ़ी अच्छा रखा गया है, लेकिन प्रीमियमनेस यहाँ पर मिसिंग मिलने वाला है जो कि आपको इसके टॉप वेरिएंट में मिलता है। तो भैया इस प्योर में और क्या-क्या चीज़ें मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको सनवाइजर पर कोई मिरर नहीं मिलता, वैनिटी मिरर। यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है, सिंपल सा रखा गया है। और ये लाइट अब यहाँ पर एलईडी लाइट दे दी है, तो ये अच्छी चीज़ है। चश्मा उस पर रखने की कोई जगह इन्होंने यहाँ पर नहीं दी हुई है। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर एक प्रैक्टिकल गाड़ी इसको बनाती है। और इसका साउंड क्वालिटी वगैरह का जिक्र करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं। लेकिन मुझे लगता है कि टाटा ने जो इसमें ऑफ़र किया है वो एक प्रैक्टिकल चीज़ें ऑफ़र की हैं, जहाँ पर आप अंडर 10 लैक्स में प्योर खरीद कर खुश हो सकते हैं, बहुत सारी गाड़ियों को बीट कर सकते हैं। चलिए इसका इंजन भी दिखा देते हैं किस तरीके से इंजन की पैकेजिंग की गई है। तो चलिए मैं दिखा देते हैं इसका इंजन। 1.2 लीटर का इसमें आपको पेट्रोल इंजन मिलता है। इतना हैवी है जब इसे उठाओ ना <laughs> तो लगता है कि हाँ मतलब ये कहाँ से इन्होंने बनाया, मतलब बहुत ज़्यादा हैवी। बस इस इंजन को थोड़ा मजबूत बना दें जिससे ये वजन उठा सके, पावर टू वेट रेशियो वगैरह इंप्रूव हो जाए और बहुत जल्द एक नया इंजन आने वाला है टाटा के तरफ से, बताता चलूँ 88 पीएस का पावर आउटपुट देता है इनका ये 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन। पैकेजिंग वगैरह दुरुस्त है, कोई दिक्कत नहीं है। और जहाँ पर आप टच करेंगे इसकी क्वालिटी फील होने वाली है, मतलब टाटा पर आपको प्राउड होने वाला है। इंसुलेशन प्लेट वगैरह दिया गया जिससे ज़्यादा आवाज़ अंदर ना जाए। और यहाँ पर देखेंगे क्रम्पल जोन वगैरह काफ़ी अच्छे से दिए गए, मतलब पैकेजिंग में आपको कोई शिकायत नहीं देती है टाटा मोटर्स। बस कुछ कुछ चीज़ें हैं, थोड़ा सा वहाँ पर आगे बढ़ गए तो मुझे लगता है कि और कंपनियों को यहाँ पर काम करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि टाटा ही सब कुछ ऑफर कर देगी। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो कैसा लगा और आपको ये Pure Variant इनका कैसा लगा टाटा का जो इन्होंने नेक्सॉन में दिया है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो मैंने अपने वीडियो में बताने की कोशिश की है क्या आपको समझ में आया या नहीं, कुछ रह गया है तो मेरे Instagram पर आइए, मेरा इंस्टा हैंडल है अमित डॉट द्विवेदी, जो भी आप सवाल करेंगे उसका जवाब आपको सीधे मिल जाएगा।